जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rajniti Expert में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वन संरक्षण संसोधन अधिनियम 2023। 2023 में इसमें कुछ बदलाव प्रस्तावित किए गए हैं, तो वो देखेंगे। सबसे पहले वन संरक्षण संशोधन अधिनियम क्या है उसके बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वन क्षेत्रों की कटाई पर रोक लगाने के लिए भारतीय संसद द्वारा वर्ष 1980 में एक अधिनियम बनाया गया। सबसे पहले हमें ये डेट याद रखनी है कि ये अधिनियम कब बनाया गया, 1980 में। वन संरक्षण अधिनियम 1980 भारत की संसद का एक अधिनियम है जो वनों के संरक्षण और उससे जुड़े या सहायक मामलों का प्रावधान करता है। तो ये जो अधिनियम है ये वनों से जुड़े हुए या उसके जो सहायक मामले हैं उनके लिए प्रावधान करता है। यह अधिनियम 25 अक्टूबर 1980 को लागू किया गया और इसमें 5 धाराएं हैं। अब आपको इसकी डेट याद होनी चाहिए कि कब लागू किया गया था। तो ये किया गया था 25 अक्टूबर 1980 को। अब हम देख लेते हैं वन संरक्षण अधिनियम 1980 क्या है। यह अधिनियम वनों की स्थिति में सुधार करने के लिए लाया गया था। यह अधिनियम वनों की अवांछनीय कटाई पर रोक लगाता है। इस अधिनियम के द्वारा वनों की जो कटाई हो रही थी या फिर जो कटाई बहुत अधिक बढ़ रही थी उसके ऊपर रोक लगाने के लिए 1980 में ये अधिनियम लाया गया था। यह अधिनियम भारत के सभी वनों पर लागू होता है। किसी भी वन भूमि का गैर वानिकी उपयोग तब तक नहीं किया जा सकता जब तक कि भारत सरकार की इस हेतु पूर्व अनुमति प्राप्त न कर ली हो। अर्थात जो वनों की भूमि है उसका उपयोग करने के लिए भारत सरकार से अनुमति लेना आवश्यक है। भारतीय संविधान की 7वीं अनुसूची के तहत वन समवर्ती सूची में शामिल है। अब एक क्वेश्चन आपके लिए ये बनता है कि जो वन है वो कौन सी सूची में शामिल है, तो इसका जवाब क्या होगा, समवर्ती सूची में। अब वनों के लिए संवैधानिक प्रावधान अगर पूछा जाए तो वो क्या-क्या है। 42वें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से शिक्षा, नापतोल, न्याय प्रशासन, वन, बयालीसवां जो संविधान संशोधन है उसमें वन के बारे में भी बात की गई है। वन्य जीवों और पक्षियों के संरक्षण को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया था। अब बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था। इससे पहले जो वन थे वो राज्य सूची के अधीन थे, लेकिन उसके बाद इनको समवर्ती सूची में डाल दिया गया। तो आपको ये पता होना चाहिए, आपसे इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो वन है उनको राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित कब किया गया, तो आपको पता होना चाहिए बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा।
संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए जी में कहा गया है कि वनों एवं वन्य जीवों सहित प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसमें सुधार करना प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है। अर्थात जो वन है इनका जिक्र मौलिक कर्तव्य में भी किया गया है और ये हमारा मौलिक कर्तव्य है कि हम जो पर्यावरण है उसकी रक्षा करें और उसमें सुधार करें। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के तहत अनुच्छेद 48 ए के मुताबिक राज्य पर्यावरण संरक्षण व उसको बढ़ावा देने का काम करेगा और देश भर में जंगलों एवं वन्य जीवों की सुरक्षा की दिशा में कार्य करेगा। तो ये कौन से आर्टिकल में बताया गया है? 48 ए। आपको ये आर्टिकल भी याद होना चाहिए, 48 ए के अंतर्गत ये बताया गया है। अब इसके बाद उन्नीस सौ बानवे में जो वन अधिनियम है इसमें संशोधन किया गया और वो क्या किया गया? उन्नीस सौ बानवे में अधिनियम में कुछ संशोधन किया गया जिसमें पेड़ों को काटे बिना या केंद्र सरकार की पूर्व अनुमति से सीमित कटाई के बिना जंगलों में कुछ गैर वन गतिविधियों की अनुमति देने का प्रावधान किया गया। जंगल में कुछ गैर वन गतिविधियां हैं उनके लिए अनुमति दी गई थी उन्नीस सौ बानवे के संशोधन के द्वारा। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपसे पूछा जा सकता है। ये गतिविधियां ट्रांसमिशन लाइनों की स्थापना, भूकंपीय सर्वेक्षण, अन्वेषण, ड्रिलिंग और जल विद्युत परियोजना है। ठीक है, ये जो गतिविधियां हैं जिनके लिए ये प्रावधान किया गया था 1992 में, वो कौन-कौन सी हैं? जो ट्रांसमिशन की लाइन है इनकी स्थापना करना, भूकंपीय सर्वेक्षण, अन्वेषण, ड्रिलिंग और जल विद्युत की जो परियोजना है इनके लिए ये प्रावधान किया गया था। अंतिम गतिविधि में बड़े पैमाने पर जंगल का विनाश शामिल है। जो जल विद्युत परियोजना है इससे जंगल का विनाश होगा, जिसके लिए केंद्र की पूर्व अनुमति आवश्यक है। अर्थात जल विद्युत जो परियोजना है इसके लिए किसी भी प्रकार का कार्य करना है तो उसके लिए केंद्र की अनुमति आवश्यक है। प्रस्तावित वन संरक्षण अधिनियम 2023, अब ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि 2023 में वन संरक्षण में कुछ संशोधन के लिए प्रस्ताव लाया गया था, इसी वजह से ये आपके लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। आपके एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा इसके बारे में, क्योंकि ये बिल्कुल नया प्रस्ताव है और ये संशोधन होना इसमें अभी बाकी है। और हो सकता है जो मानसून सत्र आएगा, मानसून सत्र में इसमें ये संशोधन कर दिए जाएं तो आपके लिए और ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाएगा ये। 29 मार्च 2023 को पेश वन संरक्षण संशोधन विधेयक 2023 में निम्नलिखित परिवर्तन प्रस्तावित किए गए हैं। जो परिवर्तन इसमें करने हैं वो कौन-कौन से हैं? भूमि की श्रेणियों को इसके दायरे से छूट देता है। कुछ भूमि की ऐसी श्रेणियां हैं जिनको इसके दायरे से छूट देनी इसमें प्रस्तावित की गई है। और दूसरा है वन भूमि पर की जा सकने वाली गतिविधियों के दायरे का विस्तार करना। जिस प्रकार से हमने अभी गतिविधियां देखी थी, ड्रिलिंग थी या फिर विद्युत परियोजना है, इस प्रकार की जो गतिविधियां हैं उनके लिए वनों के अंदर इनका दायरा है उसको बढ़ाया जाए, उसका विस्तार किया जाए। तो ये दो ऐसे परिवर्तन हैं जो अब 2023 में पेश किए गए हैं। अब इसके ऊपर क्या फैसला आएगा वो तो मानसून जो सत्र शुरू होगा उसके बाद ही पता लगेगा। संसद में पेश होने से पहले संसद की एक संयुक्त समिति ने इस विधेयक की समीक्षा की थी, अर्थात एक समिति के द्वारा इसको पास कर दिया गया है कि ये विधेयक सही है, इसको संसद में पेश कर दिया जाए। और अब देखते हैं मानसून सत्र के बाद इसमें क्या होगा। तो ये थी जानकारी वन संशोधन अधिनियम 2023 के बारे में। अगर आपको ये PDF चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल Rajniti Expert के ऊपर मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से बताइए, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन तक भी अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का धन्यवाद।